तो कौन सी गाड़ी खरीदें यार? एक ही कंपनी की सेम सेगमेंट में दो अलग अलग गाड़ियाँ हैं। हमारे लिए कौन सी बेहतर है, हमें कैसे पता चलेगा? तो चलिए आज मैं आपका ये कन्फ्यूज़न दूर कर देता हूँ। उम्मीद है इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने लिए दोनों में से बेस्ट गाड़ी चुन पाएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूँगा कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हम आगे भी आपके लिए ऐसे वीडियोस लेके आ पाएँ। तो दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, Maruti Brezza को काफ़ी पहले ही भारतीय बाज़ार में लॉन्च कर चुका था और लोगों ने इसे काफ़ी पसंद भी किया था। बट जो रिसेंटली इसका फेसलिफ्टेड वर्जन आया था, उसने तो लोगों को अपना दीवाना ही कर दिया था। लोगों ने तो सीधा इसे रेंज रोवर से कंपेयर करना शुरू कर दिया था। बट 2023 के ऑटो एक्सपो में जब मारुति अपना नया प्रोडक्ट लेके आया जो कि सेम सेगमेंट का था, तब लोगों का कन्फ्यूजन ज़्यादा बढ़ गया कि आखिर कौन सी गाड़ी उनके लिए बेस्ट है। देखिए, लुक्स के मामले में सबकी अपनी अपनी पसंद हो सकती है, उसमें मैं कोई कमेंट नहीं करना चाहूँगा। किसी को ब्रेज़ा का बॉक्सी डिज़ाइन पसंद आ सकता है तो किसी को Fronx का कूपे स्टाइल मॉडल। बट मुझे पर्सनली Brezza ही ज़्यादा पसंद है। आपको कौन सी गाड़ी पसंद है कमेंट में लिख के हमको बताइएगा। बात करें दोनों के डायमेंशंस की तो लेंथ दोनों ही गाड़ियों में हमको सेम 3995 mm की देखने को मिलती है, जबकि विड्थ हमको Brezza में 1790 mm की और Fronx में 1765 mm की मिलती है। हाइट Brezza में 1685 mm की और Fronx में 1550 mm की देखने को मिलती है और व्हील बेस Brezza में 2500 mm का है और Fronx में यही मतलब Brezza Fronx से ज़्यादा ऊंची और चौड़ी गाड़ी है, बट 20 mm ज़्यादा व्हील बेस हमको Fronx में ऑफर किया गया है। बात करें बूट स्पेस की तो Brezza में हमको 328 लीटर का बूट स्पेस मिलता है, जबकि Fronx में ये सिर्फ 308 लीटर का है, यानी कि 20 लीटर Brezza में ज़्यादा ऑफर किया गया है। Coming to the weight of the cars, Brezza में हमको मिलता है 1145 से लेके 1220 केजी का कर्व वेट और Fronx में हमको 1055 से लेके 1060 का कर्व वेट देखने को मिलता है। मोटा मोटा मान लीजिए कि 100 केजी भारी है Brezza Fronx से। अब Fronx हल्की क्यों है, इसके लिए तीन बड़े रीजंस हैं। पहला इसकी डायमेंशंस, दूसरा इसके इंजन का वेट और तीसरा जिस प्लेटफॉर्म पे Fronx बनी हुई है। Brezza ग्लोबल सी प्लेटफॉर्म पे बनी गई है, जिसे ग्लोबल एनसीएपी क्रैश टेस्ट में 4 स्टार पहले ही दिए गए हैं, जबकि Fronx आपकी हायरटेक प्लेटफॉर्म पे बनी गई है जिसमें बलेनो भी बेस्ड है। अब देखना ये है कि Fronx को कितने मार्क्स मिलते हैं। हालांकि मारुति का कहना है कि ये कार तमाम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड गाइडलाइंस को देखते हुए ही बनाई गई है। अब डिपेंड करता है इसके क्रैश रेटिंग टेस्ट पे। तो अब बात की जाए इनके इंजन स्पेसिफिकेशंस की, तो Brezza में हमको सिर्फ एक इंजन देखने को मिलता है जो कि के सीरीज़ का 1500 सीसी का नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन है, जो प्रोड्यूस करता है 103 bhp की पावर 6000 आरपीएम पर और एक सौ सैंतीस मीटर का टॉर्क चौवालीस सौ आरपीएम पर। वहीं Fronx में हमको दो इंजन देखने को मिलते हैं। पहला जो कि टॉप एंड वेरिएंट्स में ही हमको देखने को मिलेगा, वो वन लीटर का बूस्टर जेट इंजन है। ये एक टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन रहने वाला है जो कि प्रोड्यूस करेगा 100 bhp की पावर 5500 आरपीएम पर और एक सौ सैंतालीस एनएम का टॉर्क 4500 आरपीएम पर। दूसरा जो इंजन हमको सिग्मा और डेल्टा वेरिएंट में मिलेगा वो है 1.2 लीटर्स का नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन जो कि प्रोड्यूस करेगा 87 bhp की पावर और 113 एनएम का टॉर्क। तो अभी तक आप समझ चुके होंगे कि आपके लिए कौन सी गाड़ी बेहतर है, और अगर अभी भी नहीं समझ पाए तो आगे का वीडियो देख के आप समझ जाएंगे। दोनों ही गाड़ियां काफ़ी फीचर रिच है। कुछ कॉमन फीचर्स जो हमको दोनों ही गाड़ियों में देखने को मिलेंगे उनमें से है 9 इंच का बड़ा infotainment system, steering mounted controls, voice command system, 16 inch के alloy wheels, heads up display, 360 degree camera, 6 airbags, ABS, EBD, ESP, hill hold assist, wireless charger और स्मार्ट हाइब्रिड जैसे इंजन्स जो कि हमको दोनों ही गाड़ियों में देखने को मिलेंगे। स्मार्ट हाइब्रिड इंजन होने की वजह से ब्रेज़ा में आपको 20 के एम पी एल का माइलेज आराम से मिल जाता है, जबकि Fronx में ये उससे ज़्यादा ही आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि Fronx Brezza के मुकाबले 100 के जी हल्की है। अब कुछ ऐसे फीचर्स जो सिर्फ आपको ब्रेज़ा में ही ऑफर किए गए हैं, जैसे कि cool glove box, dual projector LED headlamps, rear armrest with cup holders and the most important sunroof. तो फाइनल वर्डिक्ट कि आपको कौन सी गाड़ी अपने लिए लेनी चाहिए। अगर तो आपको एक प्रॉपर एसयूवी और बॉक्सी डिज़ाइन वाली गाड़ी पसंद है जिसमें आपको प्रॉपर एक सनरूफ भी मिले, तो आपके पास एक ही ऑप्शन रह जाता है जो कि है मारुति सुजुकी की ब्रेज़ा। बट अगर आपको एक कॉम्पैक्ट, स्लीक और मॉडर्न लुक वाली गाड़ी पसंद है तो आपके लिए Fronx में जाना बेहतर रहेगा। ये मार्केट में फ्रेश भी है और ब्रेज़ा के कंपैरिजन में इसका प्राइस भी आपको कम देखने को मिलेगा। हमारे हिसाब से ये गाड़ी पचास हज़ार से एक लाख तक सस्ती हो सकती है ब्रेज़ा से। ऊपर से इसमें आपको टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन देखने को मिलेगा जिसकी परफॉर्मेंस भी ज़्यादा बेहतरीन होगी और एक फन टू ड्राइव एक्सपीरियंस भी आपको Fronx में ही मिलेगा। हालांकि अगर आप बेस मॉडल परचेज़ करने का प्लान कर रहे हैं तो Fronx में आपको ज़्यादा फीचर्स मिल, देखने को मिलेंगे। Fronx के बेस मॉडल में आपको 60-40 split seat, adjustable headrest, automatic climate control जैसे फीचर्स आपको सिर्फ Fronx के बेस मॉडल में ही देखने को मिलेंगे, जबकि Brezza के बेस मॉडल में आपको ये फीचर्स नहीं मिलेंगे। हालांकि एक एक्स्ट्रा फीचर जो आपको Brezza के बेस मॉडल में मिलेगा वो है रियर एसी वेंट। तो कुल मिला के Brezza के कुछ फीचर्स आपको Fronx में मिसिंग मिलेंगे और Fronx के कुछ फीचर्स आपको Brezza में मिसिंग मिलेंगे। बट अगर ओवरऑल फीचर्स देखे जाए तो Brezza में ही आपको ज़्यादा ऑफर किए गए हैं, इसी वजह से उसका प्राइस भी ऊपर रहने वाला है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपका कन्फ्यूजन काफ़ी हद तक कम हुआ होगा और आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में लिख के हमको बताइएगा।
जल्दी मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय भारत, जय उत्तराखंड।